नमस्कार दोस्तों सुवागत है आपका फिर से हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों बहुत से लोगों की दुआरा ये पूछा जाता है कि संसार सब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि संसार सब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है या फिर यह भी कह सकते हैं कि संसार किसे कहते हैं इसके बारे में बात करेंगे तो वीडियो को पूरा जरूर देखी और वीडियो अच्छा लगी तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों सबसे पहले हम जाने लिते हैं कि संसार सब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है तो दोस्तों हिंदी बासा में संसार का अर्थ एक एसे इस्थान से होता है जहां पर जनम मरण चलता रहते हैं यानि वह चकर जिसमें जनम मरण चलता रहता है संसार कहा जाते हैं इसके अलावा ये भी कह सकते हैं कि पूरे जग को संसार कहा जाते हैं कुल मिलाकर वह इस्थान संसार होता है जहाँ पर हम सभी रहते हैं जैसे कि हम मानव विश्वय में रहते हैं तो पूरा विश्वय संसार होता है इसके लावा दोस्तों संसार सब्द के जो वर्थ होते हैं उन्हें कुछ इस तरह से समझाया जा सकता है वह इस्तान जहाँ पर जनम मरने का समय चलता रहत दुनिया, जगत, विश्वय, मर्तियु लोग आदी सभी संशार सब्द के अर्थ या मतलब होता हैं इसके लावा दोस्तों संशार सब्द के वक्यम प्रियोग भी कर लेती हैं जो कुछ इस तरह से हैं आजकल संशार में पाप पुन्य का अंतर नश्ठ हो रहा है नमबर टू, संशार के इस मायावी खेल में धरम का अंत होता जा रहा है नमबर तरी, वरतमान का सभी ऐसा हो गया है कि संशार में हर कोई दुखों में डूबा रहते हैं नमबर फूर, पाप का अंत करने के लिए अक्सर संसार में किसी देवी ये सक्ती ने जनम लिया है, तो इस तरह से दोस्तों संसार सब्द का अर्थ होता है और संसार सब्द का वक्यम प्रियोग क्या जाता है, अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो कृपया चैनल को सब सब्सक्राइब करें और एसे ही वीडियो समय समय पर प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को दबा दें अंत में कमेंट में बताएं कि आप किस सब्द के अर्थ के बारे में जानना चाहते हैं हम उस पर भी एक अलग से वीडियो बना देंगे